आप देख रहे हैं DESHPREM NEWS.
बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो नारा है, ये कहीं ना कहीं शर्मसार होता हुआ दिख रहा है। जिस प्रकार से एक तेजस्वी यादव जी से आप पूछताछ कर सकते थे, लालू यादव जी से आप पूछताछ कर लेते या उनके बेटियाँ से आप पूछताछ कर रहे थे, वो ठीक ठाक था, लेकिन एक प्रेग्नेंट महिलाओं को आप मानवता के ख्याल से उनको इस प्रकार से परेशान नहीं करना चाहिए था जिस प्रकार से परेशान किया जा रहा है। ये बिल्कुल जांच एजेंसी का डर दिखाकर जो लोगों को या राजनीतिक कमजोर पार्टियों को या विपक्ष पार्टियों को जो कमजोर करने का ये साजिश चल रहा है, ये बिल्कुल आने वाला समय में जनता इसका जवाब देगा। मतलब पूर्वक काम करे तो ना, अपने काम का महत्व समझे तब ना, अपने पावर को समझे तब ना। अरे भाई तो दूसरे के इशारे पे काम करा, जिसकी जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली रानी चल रही देश में। तो इस चीज से आगे जब तक नहीं निकलेगा ईडी सीबीआई, तब तक बिहार में इसी प्रकार का राजनीति चलता रहेगा।
तो क्या लग नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे DESHPREM NEWS में। अभी हमारे साथ मौजूद है VIP पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता पुरुषोत्तम राज जी। सबसे पहले पुरुषोत्तम जी, आपका हमारे चैनल में आप पहली बार आए, उसके लिए आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
पुरुषोत्तम जी, ये बताइए, जिस तरीके से ईडी और सीबीआई की लगातार छापेमारी सिर्फ और सिर्फ एक ही परिवार के लोगों पर हो रहा है, उसको आप कैसे देखते हैं?
ये देखिए, ईडी और सीबीआई का जो रेड का जो डर है तमाम राजनीतिक विपक्षियों पर जिस प्रकार से लगाया जा रहा है, ये कहीं ना कहीं एजेंसी का दुरुपयोग हो रहा है और इस दुरुपयोग से बचना चाहिए। एक व्यक्ति विशेष को परेशान नहीं करना चाहिए जिस प्रकार से परेशान किया जा रहा है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और कहीं ना कहीं जनता का जो जनमत दिया है, उस जनमत के पास भी जबरदस्ती एक, एक तरफ से कहिए गुंडागर्दी जो चल रहा है वो बिल्कुल गलत है, इस प्रकार से नहीं होना चाहिए।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से तेजस्वी यादव जी की धर्मपत्नी राजश्री यादव जी पर जिस तरीके से कल ईडी और सीबीआई उनको पंद्रह घंटे तक बैठा करके रखती, वो तो एक प्रेग्नेंट महिला आठ महीना हो चुका है, नेक्स्ट मंथ में उनका बच्चा भी होने वाला है, उसको लेकर के सीबीआई और ईडी उनके पंद्रह घंटे बैठा देती है और सुनने में यह भी आया कि उन्हें वॉशरूम तक नहीं जाने दिया जाता है और वो बेहोश हो जाती है, उसको कैसे देखते हैं आप?
अगर इस तरह की घटना आया है तो ये बिल्कुल निंदनीय है, मानवता का कहने के शर्मसार करने वाली इस तरह की घटना है। इस तरह की नहीं होना चाहिए एक महिला के साथ, जहां जि, जिस देश का माननीय प्रधानमंत्री जी का यह नारा होगा महिलाओं के लेकर के, महिला सशक्तिकरण की बात करते होंगे, उस देश में महिलाओं को शोषित किया जाएगा, उस देश में महिलाओं को परेशान किया जाएगा, तो ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो नारा है ये कहीं ना कहीं शर्मसार होता हुआ दिख रहा है। जिस प्रकार से एक तेजस्वी यादव जी से आप पूछताछ कर सकते थे, लालू यादव जी से आप पूछताछ कर लेते या उनके बेटियां से आप पूछताछ कर रहे थे, वो ठीक ठाक था, लेकिन एक प्रेग्नेंट महिलाओं को आप मानवता के ख्याल से उनको इस प्रकार से परेशान नहीं करना चाहिए था जिस प्रकार से परेशान किया जा रहा है। ये बिल्कुल जांच एजेंसी का डर दिखाकर जो लोगों को या राजनीतिक कमजोर पार्टियों को या विपक्ष पार्टियों को जो कमजोर करने का ये साजिश चल रहा है, ये बिल्कुल आने वाला समय में जनता इसका जवाब देगा।
मतलब बीजेपी का साफ़ तौर पर कहना है कि हम विपक्ष विहीन भारत बनाना चाहते थे। विपक्ष जब नहीं रहेगा देश में तो फिर बीजेपी कैसे करेगी?
देखिए किसी देखिए किसी का भी ये सोच होगा कि विपक्ष विहीन पार्टी या, या छोटी पार्टी को समाप्त करके देश में राजनीति कर ले, ये संभव नहीं है, क्योंकि हर लोग का जो पार्टी बना हुआ हर हर मुद्दे और जो जब
यानी तानाशाही ला देगी बीजेपी। जेपी नड्डा का तो जेपी जेपी नड्डा जेपी नड्डा जी का तो यही नारा था ना कि हम पूरे भारत से छोटी छोटी पार्टियों को समाप्त कर देंगे।
तो जेपी नड्डा जी का नारा था, तो आप देख लीजिए कि जेपी नड्डा जी के नारा का कितना सच्चाई रहा भाई। मने खाली बोल देने से हर चीज संभव नहीं है। बिहार में तमाम बड़े बड़े पार्टियाँ बनता ही जा रहा है, एक और नया पार्टी का निर्माण हो गया, तो जिसका जो वोट बैंक है उस वोट बैंक को आप नहीं तोड़ दीजिएगा। विधायक, सांसद, एमपी तोड़ सकते हैं, हमारे भी पार्टी के विधायकों को तोड़ लिया गया, लेकिन क्या हुआ स्थिति देख लीजिए, हम दिन प्रतिदिन वोट बैंक की राजनीति करते रहे, बढ़ते चले गए।
आपके आपके तो पार्टी के विधायक को तोड़ लिया गया, लेकिन आपके जो सर्वोसरा है जो मुकेश सहनी जी है वो तो बीजेपी के साथ है।
ऐसा कहा हम लोग कहाँ ये ऑफिशियली बयान दिए जाए, माननीय नेता सन्नोपना मुकेश सहनी जी का एक आदमी बयान दिखाया जिन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि हमारी बीजेपी से गठबंधन हो गई है।
तो वाई प्लस सिक्योरिटी कैसे मिल गया?
अब वाई प्लस सुरक्षा बीजेपी देता है क्या? अरे आईबी की रिपोर्ट के अनुसार आईबी को लगा, जाँच एजेंसी को लगा कि मुकेश सहनी जी पर खतरा है, लगातार मुकेश सहनी जी नक्सली क्षेत्र में के दौरा कर रहे थे, तो लगा कि खतरा है तो दिया है वाई प्लस सुरक्षा। हमारे नेता सनोपना मुकेश सहनी जी तो कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दी को वाई प्लस, देख आप तो आप तो भाई आप तो थे ना।
का एक इंटरव्यू हम देख रहे थे वेद प्रकाश जी के साथ टीए में जो एक्टिविस्ट में थे, तो मुस्कुरा रहे थे, बोला जा रहा था आप किधर जाइएगा, बीजेपी में जाइएगा, तो बोले कि हम आर हमको तो महागठबंधन में अपमानित किया गया है, बीजेपी के बारे में वो सोचने के लिए बोले हैं।
देखिए सबसे पहली बात है कि अभी हमारे नेता सन अपना मुकेश सहनी जी का जिस प्रकार का ये अगला आदेश होगा, पार्टी का असिस्ट जो तय करेगा वो आप सबके सामने बताएँगे। अभी फिलहाल हम लोग पार्टी की मजबूती पे काम कर रहे हैं, पार्टी को संगठन से लेकर बूथ स्तर पर हम लोग मजबूत कर रहे हैं। अभी इरादा कुछ नहीं किसके साथ जाएँगे, कब जाएँगे। और आप कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में थे, हमारे नेता सन अपना मुकेश सहनी जी ने साफ तौर पे कह दिया कि आगामी कुछ महीने के बाद हम लोग पटना में कार्यक्रम करने जा रहे हैं, अपना शक्ति प्रदर्शन भी दिखाएंगे। उसके बाद जो हमें सम्मान देगा मैं उसके साथ जरूर जाऊंगा, सोचेंगे भी।
अच्छा, आखिरी बात ये बताइए कि आपको क्या लगता है जिस तरीके से सिर्फ और सिर्फ ये बताइए पूरे भारत में ईडी और सीबीआई की टोटल 121 रेड पड़ती है, 121 नेताओं पर रेड पड़ती है, जिसमें से विपक्ष के 117 नेता रहते हैं, यानी विपक्ष ही जो है वो भ्रष्टाचारी है।
ये देखिए यही चीज का तो बोले कि ईडी या सीबीआई का जो है जांच एजेंसी का जिस प्रकार से दुरुपयोग किया जा रहा है आज के देश में, ये कहीं ना कहीं लोकतंत्र के लिए शर्मसार करने वाली घटना है। अरे भाई जब ईडी सीबीआई इतना ईमानदार था तो सत्ताधारी लोगों को भी जांच होनी चाहिए, ताकि जनता के समक्ष पता चले कि उन लोगों के पास कितना पैसा है। क्या उन लोग साइकिल पर चलते हैं क्या? क्या उन लोग भुखमरी में है क्या? मतलब एक व्यक्ति को अमीर कर देना, दूसरे व्यक्ति को गरीब कर देना, ये कहाँ तक सत्य है?
अच्छा, बेंगलुरु में एक बीजेपी बेंगलुरु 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 में एक बीजेपी के नेता के पास आठ करोड़ का मतलब कि कैश जब्त हुआ, उसको तुरंत बेल मिल जाता है।
अरे भैया जांच अगर किया जाए सही तरीके से तो सबके पास बेनामी संपत्ति निकल जाएंगे, लेकिन जांच किया जाए तब ना, जांच एजेंसी ईमानदारी पूर्वक काम करे तब ना, अपने काम का महत्व समझे तब ना, अपने पावर को समझे तब ना।
अरे भाई तो दूसरे के इशारे पे काम करा जिसकी जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली राजनीति चल रही है देश में। तो इस चीज से आगे जब तक नहीं निकलेगा ईडी सीबीआई, तब तक बिहार में इसी प्रकार का राजनीति चलता रहेगा।
तो क्या लगता है आने वाले दिनों में जिस तरह से लोग सीबीआई की मांग करते थे कि सीबीआई से जांच कराओ, सीबीआई से जांच करो, मतलब लोगों का भरोसा तो उठ, उठते जा रहा सीबीआई से।
बिल्कुल उठ जाएगा अगर इस प्रकार का चले रहेगा रवैया तो बिल्कुल लोगों का उठ जाएगा विश्वास।
आप अपने पार्टी के आप प्रवक्ता के तौर पर हैं, आप प्रदेश प्रवक्ता है आप अपने पार्टी से, VIP से, तो उनका क्या मतलब जो आइडियोलॉजी है VIP पार्टी का आइडियोलॉजी क्या है?
देखिए, हम लोग सबसे पहले हमारा नेता सन अपना मुकेश सहनी जी ने साफ तौर पे कहें कि अति पिछड़ा समाज के रक्षण, खास तौर पर निषाद समाज के रक्षण की लड़ाई वो लड़ रहे हैं और उसी के लेकर उन्होंने पार्टी अपना बढ़ा आगे बढ़ाया है और आज के डेट में पार्टी का निर्माण हुआ है। तो हम लोग उस विचारधारा के साथ चल रहे हैं, उनका भी कुछ विचारधारा है, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं अभी।
धन्यवाद। तो आपने सुना पुरुषोत्तम जी को जो VIP पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता है, इन्होंने बताया कि ईडी और सीबीआई का पूरी तरीके से दुरुपयोग किया जा रहा है और महिलाओं का सम्मान होना चाहिए। महिला को इसी इस तरीके से पंद्रह पंद्रह घंटे बैठा करके, वो भी एक प्रेग्नेंट महिला को जिसका एक महीने के बाद बच्चा होने वाला है, उसको इस तरीके से ईडी और सीबीआई को परेशान नहीं करना चाहिए। साथियों, आपका क्या प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में जवाब जब जरूर दे। अगर आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए, अगर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब किया। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।
आप देख रहे हैं DESHPREM NEWS.